Safety rules, safety signs, hazards, यानी कि सुरक्षा नियम, सुरक्षा चिन्ह, जोखिम। सुरक्षा नियमों की आवश्यकता, नेसेसिटी ऑफ सेफ्टी रूल्स। किसी कार्य में सुरक्षा जागरूकता एक आवश्यक अवस्था है। एक चतुर इलेक्ट्रीशियन को सदैव सुरक्षित कार्यकारी स्वभाव बनाने का प्रयास करना चाहिए। सुरक्षित कार्यकारी स्वभाव सदैव जन धन और सामग्री की रक्षा करता है। असुरक्षित स्वभाव से सदैव उत्पादन और कम लाभ, व्यक्तित्व, व्यक्तिगत चोट और मृत्यु तक होती है। दुर्घटनाओं तथा वैद्युत अपघातों से बचने के लिए इलेक्ट्रीशियन को नीचे दिए गए सुरक्षा बिंदुओं का अनुपालन करना चाहिए, क्योंकि उसके कार्य में अनेकों व्यावसायिक संकट है। प्रत्येक इलेक्ट्रीशियन के सूचीबद्ध सुरक्षा नियमों की संख्या याद रखना और उनका अभ्यास करना चाहिए। यह इलेक्ट्रीशियन को प्रसिद्ध कहावत है, याद रखना चाहिए कि विद्युत एक उद्यम सेवक पर अदम स्वामी। विद्युत एक उद्यम सेवक पर अदम स्वामी। Electricity is a good servant but a bad master. Safety rules. केवल अहित प्राप्त प्राप्त लोगों को ही वैद्युत कार्य करना चाहिए। कार्यशाला के फर्श को स्वच्छ और टूल्स को उत्तम दशा में रखें। विद्युतमय परिपथ पर कार्य न करें। यदि आवश्यक हो तो रबर के दस्ताने, चटाई का प्रयोग करें। वैद्युत परिपथों में कार्य करते समय लकड़ी अथवा पीवीसी रोधित हैंडल पेचकस का प्रयोग करें। अनावृत चालकों को स्पर्श न करें। सोल्डरिंग करते समय तप्त सोल्डरिंग लोहे को उनके धारकों में नियोजित करें। कभी भी कुंजी को चालू अथवा तप्त सोल्डरिंग लोहे को बेच बेंच अथवा मेज पर न रखें, क्योंकि इसमें आग पकड़ सकती है। परिपथ में केवल उचित धारिता वाले फ्यूज प्रयोग करें। यदि धारिता कम है तो भारित किए जाने पर यह जल जाएगा। यदि धारिता अधिक है तो कोई रक्षा नहीं होती है। अधिक धारा प्रवाह मनुष्य और यंत्रों को जोखिम डालता है, जिससे धन की हानि होती है। परिपथ कुंजी को बंद करने के पश्चात ही फ्यूज को पृथक अथवा प्रतिस्थापित करें। लैंपों को टूटने, तप्त लैंपों को ज्वलनशील पदार्थों के संपर्क में आने से बचाने के लिए विस्तार तारों का प्रयोग करें। सॉकेट, प्लग्स जैसे उपसाधनों और साधनों का प्रयोग केवल उनके उत्तम दशा में होने पर ही करें और सुनिश्चित करें कि कर ले कि उन पर B I S I S I चिन्ह है। मानकीकरण के अंतर्गत चिन्हित उपसाधनों को ही प्रयोग ही आवश्यकता स्पष्ट की गई है। अस्थायी तार स्थापन से वैद्युत परिपथों का कभी भी विस्तार न करें।
अस्थायी वायरिंग के लिए कभी भी वैद्युत पथों का विस्तार न करें। लकड़ी के टूल अथवा रोधित सीढ़ी पर खड़े होकर विद्युतमय वैद्युत परिपथों साधनों की मरम्मत अथवा फ्यूज बल्ब का प्रतिस्थापित करें। प्रत्येक दशा में यह सदैव उत्तम होता है कि मुख्य कुंजी को खोलकर परिपथ को मृत कर दे। स्विच पैनल्स, नियंत्रण गियर्स इत्यादि पर कार्य करने या प्रचालन के समय रबर की चटाई पर खड़े हों। सीढ़ी को दृढ़ भूमि पर रखें। सीढ़ी के प्रयोग समय सहायक से कहें कि सीढ़ी को संभावित खिसकने से रोकने के लिए दृढ़ता से पकड़े। उचित बिंदुओं अथवा खंभों पर कार्य करते समय सदैव सुरक्षा पेटी का प्रयोग करें। घूर्णन यंत्र को चल भाग पर कभी अपने हाथों को न रखें। ढीली बाहों के कमीज अथवा झूलती हुई टाई पहनकर मोटर अथवा जनित के चल शाफ्ट अथवा घिरियों पर कभी न कार्य करें। किसी भी यंत्र उपकरण को उसकी प्रचालन विधि का निर्देशन करके ही प्रचालित करें। केबल अथवा डोरियों की पर्सनेल पर्सनेल नलियों में निकाल कर ही लकड़ी विभाजकों में से निकालें। विद्युत उपकरणों के संबंध कैसे होने चाहिए? ढीले जुड़े केबल स्तब्ध होकर अग्नि संकट उत्पन्न करेंगे। सदैव थ्री पिन सॉकेट और प्लगों के साथ कभी वैद्युत साधनों के लिए भूसंपर्क करें। मृत पथों पर कार्य करते समय फ्यूज बंदूकों को पृथक कर दें। उन्हें सुरक्षित संरक्षत्मा में संरक्षता में रखें और कुंजी पट पर लाइन पट पर मनुष्य प्रदर्शित करें। यंत्र या स्विच गियर के अंतपासन से छेड़छाड़ न करें। जलवाहक लाइन से भूसंपर्कित भूसंपर्कन न करें। वैद्युत उपकस उपकस्करों यानी उपकरणों पर जल का प्रयोग न करें। एच बी लाइन्स उपकस्करों और संयंत्रों में सैद्धांतिक बहुलता से निरवेशित कर दें। सुरक्षा अभ्यास, प्राथमिक चिकित्सा, safety practice, first aid, वैद्युत आघात, इलेक्ट्रिक शॉक। वैद्युत आघात गंभीरता शरीर में प्रभावित धारा स्तर तथा संपर्क समय की अवधि पर निर्भर होगी। अर्थात कर्मक जो गंभीरता में भागीदारी करते हैं। व्यक्ति की आयु, बॉडी रेसिस्टेंस, रोधित जूते पहने हुए बिना अथवा भीगे हुए जूते पहने, मौसमी स्थिति और पर्स भीगा अथवा शुष्क है, मुख बोलता इत्यादि। यदि पास की सहायता है तो चिकित्सा प्राप्त करें और बाद में आपातकालीन उपचार करें। अगर आप अकेले हैं तो तुरंत उपचार प्रारंभ करें। Make sure the victim is not contact with the supply. वैद्युत अपघात के प्रभाव, इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक। अति अल्प स्तर पर धारा का प्रभाव केवल अभिप्राय झंझनाहट का अनुभव हो सकता है, लेकिन यह स्वयं में पीड़ित संतुलन नष्ट करके उसको गिरा देने के लिए यथेष्ट है। धारा का स्तर अधिक होने पर आघात पाने वाला व्यक्ति गिर सकता है, जिससे भयंकर पीड़ा होगी तथा संपर्क बिंदु पर कुछ जल जाने तक ही संभावना होगी। वैद्युत आघात संपर्क बिंदु पर चमड़ी को जला भी सकता है। आ, उसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक, तुरंत उपचार आवश्यक है। जांच करें कि आ, क्या व्यक्ति स्वाभाविक रूप से सांस ले रहा है और चेतन है। स्वेच्छा स्वभाव की प्रक्रिया देकर हमें प्रक्रिया देकर होश में लाने का प्रयत्न करें। घायल की जांच करें, उसका कोई घाव लगा है या कोई भाग जल गया है तो कृत्रिम सांस देने की उपयुक्त विधि सुनिश्चित करें। छाती अथवा पेट पर चोट या जलन की स्थिति में मुंह से मुंह की सांस देने की विधि अपनाएं। पीठ पर चोट या जलन की स्थिति में नेल्सन विधि को अपनाएं। अगर मुंह बंद हो ऐसी स्थिति में श्वाफर अथवा होगल नेल्सन अपनाएं, विधि को अपनाएं। इस विधि वो का अभ्यास होना चाहिए। ट्रीटमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक बर्न्स, वैद्युत धारा शरीर में प्रवाहित होने पर व्यक्ति वैद्युत आघात के साथ जल भी सकता है और जले होने पर प्राथमिक सहायता देने में समय का अवयव न करें जब तक कि उनकी श्वास प्रत्यवस्थित यानी रीस्टोर न हो जाए और पीड़ित सहायता बिना सामान्य रूप से श्वास न लेने लगे। जलना अति पीड़ादायक होता है। यदि शरीर का अधिक भाग जल भाग जला है, वायु को पानी स्वच्छ कागज अथवा एक स्वच्छ कमीज से ढककर विलग कर दे। कोई उपचार न करे, यह पीड़ा को कम करता है। सर्व यानी कि अत्यधिक रक्त स्राव ब्लीडिंग, किसी भी घाव विशेष पर कलाई अथवा उंगलियों से यदि अत्यधिक रक्त स्राव हो रहा है तो उसे गंभीरता से लेना चाहिए अथवा कुशल और अनुभवी व्यक्तियों को देखना चाहिए। रक्त स्राव को रोकने और संक्रमण न होने देने के लिए घाव पर दाब दे देना स्वयं से सर्वोत्तम प्राथमिक चिकित्सा उपाय है। इमीडिएट एक्शन, तुरंत कार्य, गहन रक्त स्राव में सदैव। अब बात करते हैं पीड़ित को लिटा दे और आराम कर दे। यदि संभव हो तो पीड़ित के घायल शरीर को ऊपर उठावे। Pictures one, injury patterns, this is the condition of injury patterns and घाव पर दाब दे, सहायता को बुलाए, रक्त गहन रक्त स्राव को नियंत्रित करना, टू कंट्रोल सर्व ब्लीडिंग। घाव के किनारे को आवश्यकता अनुसार एक साथ ऐठे रक्त स्राव रोकने के लिए दाब आरोपित करें। जब रक्त स्राव रुक जाता है तो घाव पर एक ड्रेसिंग लगा दे और उसको मुलायम पदार्थों की पैड से ढक दे। Direction of pressure, direction of pressure and पेट का स्टीव, पीठ का स्टोव घाव जो किसी पेन पैने टूल पर गिरने में हुआ, पीड़ित को घाव पर आंतरिक रक्त स्राव रोकने के लिए झुके रहने के लिए कहें।
To control surge bleeding, गहन रक्तस्राव का नियंत्रण करना। घाव के किनारों को आवश्यकता अनुसार एक साथ ऐठे रक्त स्राव रोकने के लिए दाब आरोपित करें। जब रक्त स्राव रुक जाता है तो घाव पर एक ड्रेसिंग लगा दें और इसको मुलायम पदार्थों की पेट से ढक दें। Direction of pressure, direction of pressure the पेट का स्टोव घाव से किसी पैने टूल पर गिरने गिरने से हुआ है तो पीड़ित को घाव पर आंतरिक रक्तस्राव रोकने के लिए झुके रहने के लिए कहें। लार्ज वाउंड, लार्ज वाउंड एक स्वच्छ पेड लगावे, व्यक्तिगत ड्रेसिंग को वरीयता दे और मजबूती से पट्टी को स्थान पर बाँध दे। यदि रक्तस्राव अत्याधिक अत्याधिक हो तो एक से अधिक ड्रेसिंग लगावे। Given pictures three, this is the dressing clothes and this is the dressing pad. Safety signs and road signals. पुराने ज़मानों में गाड़ियाँ दिन में लाल ध्वज और रात में लाल रात में लालटेन रखकर चलती थी। हर प्रकार के ट्रैफिक का प्रथम ध्येय सुरक्षा होता है। काइंड्स ऑफ रोड साइंस, अनिवार्य मैंडेटरी, चेतावनी यानी कि क्यूजनरी एंड इंफॉर्मेट्री इंफॉर्मेटरी। तो बात करते हैं अनिवार्य mandatory sign. Mandatory signs, this is the symbol of mandatory signs, this is the symbol of mandatory signs. यह मैंडेटरी साइंस का चिन्ह है। And stop, and this is give way, this is the mandatory symbol give way, and this is the overtaking prohibited, this is mandatory का ये सिंबल है, ओवरटेकिंग प्रोहिबिटेड। अनिवार्य चिन्हों का उल्लंघन दंड का कारण बन सकता है। उदाहरण के लिए रुकिए, रास्ता दीजिए, सीमा निषेध, पार्किंग नहीं, अनिवार्य चिन्ह इत्यादि। यानी क्यूजनरी यानी चेतावनी साइन। तो यह है गार्ड, गार्ड, गार्ड एंड यह है आपका चेतावनी क्यूजनर, क्यूजनरी साइंस, गार्ड और अनगार्ड। ये गार्ड है, अनगार्ड है। और यह पीडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, पीडेस्ट्रियन क्रॉसिंग या स्कूल, ये सभी सिंबल जो है आपका चेतावनी चिन्ह है, आपका चेतावनी चिन्ह है। चेतावनी का मतलब होता है सतर्कता चिन्ह, विशेष सुरक्षात्मक होते हैं। कीजिए मत कीजिए चिन्ह पैदल यात्रियों, साइकिल सवार, बस यात्रियों और गाड़ी चालकों के लिए होते हैं। इंफॉर्मेशन साइंस सूचनात्मक चिन्ह सवारियों और दो पहियों चालकों के लिए विशेष लाभदायक होते हैं।
Pictures three, this is the Delhi, Delhi and Delhi, Delhi. यह साइंस है, advance direction signs and this is the signs petrol pump. Petrol pump का इस तरह का डायरेक्शन दिया होता है, दिल्ली दिल्ली इस तरह के इस डायरेक्शन में दिया जाता है। सड़कों पर अंकित लाइनें, सड़कों पर अंकित लाइनें, marking lines on the road. अंकित लाइनें, चलती लाइनें साइकिल सवारों और पैदल चालनों चलने वाले को निर्देश या चेतावनी देने के लिए होती है। Pictures four, this is a keeping left, left, this is the keeping left. सड़क के मध्य एक छोटी विखंडित लाइनें गाड़ियों को क्रॉस करने के लिए होती है। बिंदु वाले लाइनें गाड़ियों को आवश्यक हो तो ओवरटेक कराने के लिए होती है। जब गाड़ी पैदल यात्रियों की क्रॉसिंग के पास आए तो उसे धीमी होना अथवा रुकना चाहिए ताकि लोग क्रॉस कर ले। पैदल यात्रियों के क्रॉसिंग के आसपास ओवरटेक न करें। पुलिस सिग्नल्स यानी पीछे ले आ रही गाड़ी को रोकने के लिए पिक्चर्स फाइव वन, आगे से आ रही गाड़ी को रोकने के लिए पिक्चर फाइव टू, आगे और पीछे से एक साथ आने वाली गाड़ियों को रोकने के लिए पिक्चर फाइव थ्री। बाईं ओर से आ रही यातायात जो दाईं ओर मुड़ना चाहता हो उसे रोकने के लिए, दाईं ओर से आ रहे यातायात को रोकना ताकि बाईं ओर से यातायात दाईं ओर मुड़ सके पिक्चर फाइव पॉइंट फाइव के लिए। बाईं ओर से आ रहे यातायात को आने देना और दाईं ओर से आ रहे यातायात को रोक देना, बाईं ओर मुड़ने देना पिक्चर फाइव सिक्स। पूरे यातायात को रोकने वाले चेतावनी चिन्ह पिक्चर्स फाइव सेवन, बाईं ओर से आने वाली गाड़ियों को इंगित पिक्चर फाइव एट, दाईं ओर से आने वाली गाड़ियों के लिए इंगित पिक्चर फाइव नाइन, आने आगे से आने वाली गाड़ियों के लिए इंगित पिक्चर फाइव टेन। इस तरह से पिक्चर्स फाइव में दिया गया है one two three four and five six seven direction of direction of गाड़ी का डायरेक्शन दिया गया है, स्टॉप, राइट, लेफ्ट, रुकने का और जाने का ये पुलिस सिग्नल्स है। ट्रैफिक लाइट सिग्नल, ट्रैफिक जो लाइट सिग्नल होता है, लाल का अर्थ होता है स्टॉप, गाड़ियों के रास्ते पर स्टॉप लाइनों के पीछे रुकिए। लाल और एम्बर का अर्थ भी वही है। स्टॉप जब गहरा जब हरा दिखाई न दे और आगे न बढ़े और चले नहीं तो सिक्स पॉइंट टू। हरे का अर्थ है यदि रास्ता साफ हो तो आप जा सकते हैं। यदि आप बाएँ या दाएँ मुड़ना हो तो खास सावधानी बरतें और क्रॉस कर रहे पैदल यात्रियों को रास्ता दे दें।
एम्बर का अर्थ है स्टॉप लाइनों पर रुक जाइए। आप उस पर तभी जा सकते हैं यदि एम्बर रंग आपके क्रॉस होने के बाद दिखाई देता है या इतने नज़दीक है कि वापस आना संभव न हो। हर तीर का अर्थ है, हर तीर का अर्थ है कि आप हरे तीर में दिखाई दिशा में जा सकते हैं यदि आप तब भी कर सकते हैं जब कोई भी लाइटें जल रही हो। पिक्चर्स फाइव सिक्स फाइव में पैदल यात्री क्रॉस न करे, पिक्चर सिक्स बाई सिक्स में पैदल यात्री क्रॉस करे, पिक्चर सिक्स सेवन में। स्टॉप लाइन पर लाल, स्टॉप लाइन पर आपको स्टॉप लाइन लाइट फ्लैश कर रही है तो इसका अर्थ है कि स्टॉप लाइन पर रुकिए, यदि रास्ता साफ हो तो जाए तो आगे बढ़िए। एम्बर लाइट जो होता है फ्लैश होने का अर्थ है कि सावधानी के साथ आगे बढ़िए, पिक्चर सिक्स बाई नाइन। ये दिया गया है आपका picture six, red red white white, pictures one, red amber white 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 green, इस तरह से दिखाया गया है। Red white white, red white white and direction दिया गया है। Red white white white, red flashing white green, white amber flashing white, green amber red. Collision cues, collision cues picture seven में दिया गया है। तीन घटक टक्कर के उत्तरदायी होते हैं, सड़कें, रोड, गाड़ियों और व्हीकल्स। और ये ड्राइवर है, ड्राइवर। पिक्चर सेवन में दिया गया है यह one two three four five six, ये व्हीकल्स डिफेक्ट्स है और ये lack of skill of driver. दूसरा में आपका जो फर्स्ट में दिया गया है, फर्स्ट में यह व्हीकल्स डिफेक्ट है, यह क्या है, व्हीकल्स डिफेक्ट आपका। फिर दूसरा में दिया गया road defect, this is the road defect two number. और तीसरा जो दिया गया फिजिकल डिफेक्ट ऑफ ड्राइवर, तीसरा दिया गया physical defect of driver. Fourth में दिया गया है आपका lack of skill of driver, lack of skill of driver. और फाइव में गया lack of knowledge, lack of knowledge. Six में दिया गया है रॉन्ग एटीट्यूड, सिक्स में गया है रॉ एटीट्यूड। और उसी तरह से आप पिक्चर्स एट की बात करते हैं तो पिक्चर्स एट में टक्कर के कारण लगभग अनुपात दर्शाता है कि गाड़ी चलाते समय गलत प्रवृत्तियों और मूर्खतापूर्ण कार्यों से बचना चाहिए। गाड़ी चलाने का समय खेलकूद का समय नहीं है। पिक्चर्स एट में दिया गया no hands no brains and no hands, इसका कोई ब्रेन्स नहीं है।